ऑस्ट्रेलिया दौरे पर टी ट्वेंटी और वनडे सीरीज के लिए टीम इंडिया में भले ही विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन का चयन हुआ है, लेकिन क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो भारत के पास मौजूदा समय में संजू सैमसन से भी बेहतरीन विकेटकीपर बल्लेबाज है, जो अकेले दम पर टीम इंडिया को जीत दिलाने की क्षमता रखता है। जी हाँ, जानेंगे विस्तार से आखिर कौन है भारत का यह धाकड़ विकेटकीपर बल्लेबाज, जिसकी तूफानी बल्लेबाजी से ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड और पाकिस्तान जैसी टीमों के दिग्गज गेंदबाज भी थर थर कांप रहे हैं। दरअसल दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज महेंद्र सिंह धोनी के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास के बाद टीम इंडिया को एक ऐसे दिग्गज विकेटकीपर बल्लेबाज की तलाश है, जो विकेटकीपिंग के साथ साथ अपनी तूफानी बल्लेबाजी के दम पर भी जीत दिला सके। हालाँकि देखा जाए तो आईपीएल 2020 के दौरान भारत के कई युवा विकेटकीपर बल्लेबाजों ने दमदार प्रदर्शन किया, जिन्हें टीम इंडिया में महेंद्र सिंह धोनी की जगह का सबसे बड़ा दावेदार माना जा रहा है। इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पर हैं आईपीएल में किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से खेलने वाले स्टार विकेटकीपर बल्लेबाज लोकेश राहुल। जी हां, आपको बता दें लोकेश राहुल तेज तर्रार बल्लेबाजी के साथ साथ विकेट कीपिंग के दम पर भी टीम इंडिया को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। इसके अलावा संजू सैमसन, ऋषभ पंत और आईपीएल में मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलने वाले युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ईशान किशन को टीम इंडिया में महेंद्र सिंह धोनी के जगह का दावेदार माना जा रहा है। खैर, अब देखना होगा ऑस्ट्रेलिया दौरे पर टीम इंडिया के साथ गए विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसन अपनी तूफानी बल्लेबाजी का जलवा बिखेरने में कामयाब होते हैं या नहीं। दूसरी तरफ क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो मौजूदा समय में भारत के पास ऋषभ पंत ही इकलौते ऐसे बल्लेबाज हैं जो टीम इंडिया में महेंद्र सिंह धोनी की कमी को पूरा करने की क्षमता रखते हैं। जी हां, आपको बता दें ऋषभ पंत बेहद ही घातक बल्लेबाज हैं। ऋषभ पंत के बारे में यहां तक दावा किया जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ऋषभ पंत टीम इंडिया में होते तो मात्र 32 गेंद की पारी में एक रन बना सकते थे।